आप नरेंद्र मोदी को sanatan dharma को फिर से रिवाइव करने में उनका हाथ है, इसको कितना मानते हैं इस बात को?
ये देखिए, धर्म तो हमेशा रहा है।
हम्म।
देश, भारत देश कभी भी ऐसा हो नहीं सकता कि यहाँ धर्म ना रहा हो। लेकिन हाँ, आज से कुछ समय पहले जब तक Modiji की सरकार से पहले लोगों में धर्म को लेके थोड़ी झिझकता थी, थोड़ा डरते थे ये कहने में कि हम धार्मिक हैं या हम सनातनी हैं, हम हिंदू हैं।
हम्म। हम्म।
वो डर Modiji के आने की वजह से दूर हुआ, क्योंकि जब उन्होंने देखा कि उनका नेतृत्व करने वाला राजा अगर माथे पर टीका लगा के धोती पहन के मंदिर जा सकता है तो मतलब ये तो गर्व की बात है, ये तो अच्छी बात है। तो ये बहुत बड़ा चेंज वो लेके आए हैं, सब में लेके आए हैं, यूथ में ज़्यादा लेकर के आए हैं, क्योंकि उनको थोड़ा सा उत्साह मिला, थोड़ी पावर मिली, बहुत सारी अच्छी चीज़ें भी हुई।
हम्म। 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 हम्म।
राम मंदिर तो बनना ही था, क्योंकि राम जी का देश है, राम जी की धरती है, कोई रोक ही नहीं सकता था।
हम्म।
लेकिन उसका एक जो श्रेय मिलना चाहिए, ऑफ कोर्स जो सरकार वर्तमान की रही है उनके द्वारा उसका निर्णय आकर के इतना भव्य मंदिर बना।
हम्म। हम्म।
और भी बहुत सारे निर्णय थे जो इस देश को मजबूती देते हैं।
हम्म।
पूरे विश्व की अगर बात करें तो वर्ल्ड में भी देश को एक ऊंचा दर्जा मिला है, देश को, भारत को थोड़ा और ज़्यादा सम्मान के साथ देखने को मिला है।
हम्म।
क्योंकि हम भी लगभग, मैं भी लग तीस से अधिक देशों में कथा कर चुकी हूँ,
हम्म।
तो वहाँ कहीं ना कहीं रहता है, जब कोई इंडियन उनको दिखता भारतीय तो थोड़ा सा नाक मुंह सिकोड़ के अरे भारतीय है, उनको पता है कि थोड़ा सा देश गंदगी में है, ऐसा है वैसा है। तो उसके लिए भी मोदी साहब ने अभियान चलाया, स्वच्छता अभियान, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान।
हम्म। हम्म।
तो ये सब देश की मजबूती है। और देखो, जो देश को आगे बढ़ाने के लिए करेगा जनता उसका साथ देगी और देना चाहिए।
ट्रू।
एक, एक पहली बात तो केवल अपना पर्सनल भी नहीं सोचना चाहिए। कई लोग अरे भाई हमारे घर में ही बदलाव आए तभी हम मानेंगे कि बदलाव है, नहीं, अगर देश बदल रहा है तो इट मीन्स आपका भी बदलाव हो रहा है।
हम्म।
देश का भविष्य अगर उज्जवल होगा तो आपका भी भविष्य उज्जवल होगा।
हम्म।
तो इन दैट सेंस कि सारे धार्मिक लोग, मेरी बात नहीं कर रही, जितने भी संत, इस सरकार को लाने में सबसे बड़ा हाथी संतों का था।
हम्म। सत्य वचन।
उन्होंने जाके सब संतों से आग्रह, निवेदन, अपने भाव बताए।
हम्म।
संतों ने कहा कि ठीक है, आप धर्म के लिए काम करिए।
हम्म।
इवन कितने संतों ने तो खुलेआम मंचों से कहा कि वोट करिए और इन्हीं को करिए।
हम्म।
तो उसका रीज़न ये नहीं था संतों को राजनीति से कि यही पार्टी जीते उससे कोई लेना देना नहीं ना, यहाँ कोई किसी पार्टी के साथ वाला नहीं है, धर्म के साथ वाले हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
क्योंकि कई मुद्दे ऐसे रहे जो दुखते हैं, जिसमें से आज भी एक मुद्दा अभी भी पेंडिंग है, गोहत्या।
हम्म। कौन सा? हाँ।
गोहत्या का एक बहुत बड़ा मुद्दा, जब भी संतों ने सपोर्ट किया तो ये मुद्दा सबसे आगे था।
हम्म।
कि गौहत्या रुकनी चाहिए, गाय की जो दुर्दशा है वो रुकनी चाहिए। तो कहीं हुई, जैसे स्टेट वाइज कहीं कहीं स्लॉटर हाउस बंद हो गए, बट एक जो ओवरऑल होना चाहिए, एक जो निकलना चाहिए आदेश, वो अभी तक भी नहीं आया।
बंद किए। हम्म।
आई होप ये अगले पाँच साल जो आने वाले हैं इसमें एक ऐसा आदेश मिले सेंट्रल गवर्नमेंट से कि भारत में एक भी गाय ना मरे।
हम्म।
और यही आ, संतों की भी जीत होगी, धर्म की भी जीत होगी और आ, जो वर्तमान सरकार है उसकी भी जीत होगी।
हम्म।